नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं बिहार के खबरों की। लाउडस्पीकर विवाद को लेकर नेताओं के बीच तनातनी का माहौल बना हुआ है। सबके बीच बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि लाउडस्पीकर को धार्मिक स्थलों से हटाने का कोई सवाल ही नहीं है। बिहार सरकार किसी भी धार्मिक प्रथा में हस्तक्षेप नहीं करती है, ये सब बकवास है। तो वहीं बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने लाउडस्पीकर और बुलडोजर पर हो रहे विवाद के बहाने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि लाउडस्पीकर के बहाने असली मुद्दों से भटकाया जा रहा है। आखिर बेरोजगारी, महंगाई और तरक्की पर क्यों बात नहीं हो रही है? साथ ही उन्होंने कहा कि ईश्वर लाउडस्पीकर के मोहताज नहीं है। लाउडस्पीकर का इन्वेंशन 1925 में हुआ था, उससे पहले भगवान या अल्लाह को सुनाई नहीं पड़ता था क्या?
विचार की लड़ाई में जो है इंसानियत को मत भूलिए। और सबसे बड़ा सबसे बड़ा धर्म जो है मानवता होता है। अब हम आपसे पूछे कि भाई बताओ लाउडस्पीकर कब आया, लाउडस्पीकर की खोज कब हुई? हम आपको बताते हैं, लाउडस्पीकर की खोज जो है 1925 में हुई और 70 के दशक में भारत आया। या तो इससे पहले आस्था लोगों की नहीं थी क्या? वो प्रार्थना नहीं करते थे क्या? वो प्रेयर नहीं करते थे क्या? ये लाउडस्पीकर जो है ये तो 70 के दशक में आया, तो उससे पहले क्या था? अब जो लोग अलार्म लगा करके उठते हैं वो लोग सोचते हैं कि भगवान भी को भी घर सोते रहते हैं, उनको भी जगा दिया था। तो ये सारी बातें तो बात की बातें हैं। अभी किस पे बात हो रही है? बुलडोजर पे बात हो रही है, बात हो रही है लाउडस्पीकर पे। बेरोजगारी पे क्यों नहीं बात होती? महंगाई पे क्यों नहीं बात होती है? तरक्की की बात क्यों नहीं होती? किसान की बात क्यों नहीं होती? मजदूर की बात क्यों नहीं होती? इस पे क्यों नहीं चर्चा होती है भाई? ये मतलब लोगों, लोग जो है गुमराह किया जा रहा है। जो असल प्रश्न है जनहित के मुद्दे, उससे लोगों को भटकाया जा रहा है।
आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने आरजेडी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की, जिसमें तेजस्वी आरजेडी कार्यकर्ताओं को नसीहत देते हुए नजर आए और उन्होंने कहा कि सिर्फ चुनाव के समय जागने से ही काम नहीं चलेगा, कार्यकर्ताओं को 24 घंटे पार्टी के विकास के बारे में सोचना होगा और सदस्यता अभियान को ताकत देनी चाहिए। साथ ही तेजस्वी ने कहा कि गैर जरूरी मुद्दों पर पार्टी को नहीं जाना चाहिए और सदस्यता अभियान पर ईमानदारी से फोकस करना चाहिए।
तो वहीं मधेपुरा के सदर थाना क्षेत्र में ईद को लेकर शांति समिति की बैठक की गई, जिसमें एसडीएम सहित कई पदाधिकारी शामिल हुए। मामले की जानकारी देते हुए पुलिस अधिकारी ने बताया कि ईद सिर्फ मुस्लिम भाई की ही नहीं बल्कि हम सभी जिलावासियों की भी है। जिले के तमाम लोगों से अपील की गई है कि किसी भी तरह की अफवाह पर ध्यान न दें और अफवाह फैलाने वालों की सूचना दें, जिससे उन पर कार्रवाई की जा सके। बिहार सरकार बिहार में बेहतर व्यवस्थाओं की बात करती है, लेकिन औरंगाबाद के सदर अस्पताल में जिला स्वास्थ्य समिति पोषण पुनर्वास केंद्र का बुरा हाल है। बता दें कि यहां गरीब तबके के कुपोषित बच्चों और माताओं को पोषण आहार दिया जाता है, जिसकी गुणवत्ता इतनी खराब है कि वो खाया तक नहीं जाता है। साथ ही बच्चों के लिए दूध, फल, अंडे के नाम पर सिर्फ सामान्य भोजन उपलब्ध कराया जा रहा है। बता दें कि केंद्र को संचालित करने वाले कर्मी भी इस बात को स्वीकार करते हैं कि यहां कमियां हैं, लेकिन इस पर कब कार्रवाई होगी कुछ कहा नहीं जा सकता है। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।